कुकिस को हॉम बिल्कुल बैकरी जैसी घर पर आसा नहीं पर बना सकती है अगर आपके पास अवन ना हो तो आप इसे कड़े में भी बैकरी जैसी अच्छी टेस्टी बना सकते हैं पर यह बहुत बनती भी बहुत टेस्टी है तो आईए हम कुकिस बनाना शुργू करते हैं कुकिस बनाने के लिए मैंने यहाँ पे शकर, आधा कप शकर, शकर को मैंने मिक्सी के जार में पीस के इसका पावडर बरा के लिया हुआ है एक कप मैदा, आधा कप बेशन, आधा कप रेजिन, ब्लेक रेजिन, आधा कप गी, अगर आप चाये तो बटर का भी समाल कर सकते हैं, और डेड़ बड़ा चमच रवा तो आईए हम कुकिस बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हम बड़ा बरतन लेंगे, और बरतन में हम गी को डालेंगे, और पावडर शुगर को डालेंगे, हम गी और शकर को अच्छी तरह से फेटेंगे, हम गी और शकर को हाथ से फेटेंगे, हम गी और शकर को पांच मीनट अच्छी तरह से फेटेंगे ताकि जो मिस् कुकी से वह काफी soft बनती है, गी और शकर के मीस्रण को इस तरा से फेटने से कुकी से वह काफी crispy और soft बनती है, देखिए मीस्रण वह पहले से काफी full के तैयार हो गया है, कितना fluffy बना हुआ है, पूरा creamy जैसा लग रहा है, अभी और इसे हम थोड़ा सा फेटेंगे, देखिए बैटर कितना fluffy बनके तयार हुआ है और इसकी quantity भी काफी बढ़ गई है तो आईए अब बैटर है वो तयार है तो इसमें हम सारे आटे वो डाल देंगे मेंदा, बेशन, सोजी और रेजिन्स अब सबका हम सबको मिक्स करके इसका डो बनाके तयार करेंगे देखें डो है वो अच्छी तरह से बनके तयार है हमने ऐसा डो बनाने के लिए बिलकुल दूद का भी इस्तमाल नहीं किया बीना दूद के ही डो है वो अच्छी तरह से बनके तयार है तो आईए अब हम इसके cookies बनाके तयार करेंगे cookies को हम कड़े में बनाएंगे तो कड़े को हम pre-hit के लिए रख देते हैं मैंने कड़े को gas के उपर रखा है और नमक मैंने यूज किया हुआ डाला है अगर आप चाहे तो fresh नमक भी इस्तमाल कर सकते हैं और यूज किया नमक हम दुबारा भी cookies cake नार्खटे बनाने में इस्तम कर देंगे और अब हम कड़े को ढपके हम इसे 10 मिरिट तक pre-hit करने के लिए रख देंगे और तब तक हम cookies को गोल शेप देखकर तयार करते हैं कड़े प्री हीट होती है तब तक हम cookies बना के तयार करेंगे देखे मैंने बड़ा नीमू का size का मैंने डो लिया है और अब हम इस दो हाथों में ऐसे बीच में पेडा जैसा शेप देंगे और इस प्रकार जे हम सारे cookies तयार करेंगे मैंने यहाप ग्रीस की हुई प्लेट ली हुई है प्लेट के उपर मैंने घी लगा के उसे ग्रीस किया है और ग्रीस की हुई प्लेट के उपर हम cookies को बना के तयार करेंगे और रखेंगे देखिए कुकीज सारी बनके तयार है इतने आटेम ऐसे 11 कुकीज बनके तयार हुई है आईए अभी 10 मिन भी हो गया है और कड़ाई है वो अच्छी दिर से प्रीहिट हो गई होगी तो अब हम कुकीज को बैक करने के लिए रख देते है कड़ाई प्रीहिट हो गई है मैंने कड़ाई के अंदर ऐसा स्टेंट रखा है और अब हम फ्लेट को रख देंगे गेस का फ्लेम हम बिल्कुल स्लो करेंगे और कड़ाई को ढपके हम 25 मिन बाद इसे चेक करेंगे फ्लेम हम बिल्कुल स्लो रखेंगे कुकीज को बिल्कुल slow gas के उपर हम बैक करेंगे तो आईए 25 मिनिट बाद हम कुकीज को चेक करेंगे 25 मिनिट हो गई है आईए कुकीज को हम चेक कर लेते हैं देखिए कुकीज है वो नीचे की साइड से डार्क रेट कलर की बैक होके तयर हुई है कुकीज काफी फूली भी है डबल हो गई है तो आईए हम गैस का फ्लेम बन करते हैं और कुकीज को बिल्कुल ठंडा होने के बाद हम इसे निकालेंगे क्योंकि अगर हम गरम कुकीज को निकालेंगे तो वो तूट जाएगी तो आईए अब इसे हम बिल्कूल ठंडा होने के बाद ही हम इसे निकालेंगे cookies को निकाल लेके लिए मैंने ऐसा flat spoon का इस्तमल किया है देखिए cookies है वो बनके तयार है पीछे से dark बनी है तो आईए cookies को हम प्लेट में निकाल लेते है cookies बनके तयार है मैंने cookies को serving plate में निकाल लिया है अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगे तो आप मुझे comment में feedback दीजिए क्या आपको ही मेरी recipe क्या सी लगी cookies बनके तयार है बिल्कुल battery जैसे cookies बनके तयार हुई है आप इस recipe को घर पे जरू ट्राइ कीजिए अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आये तो आप मेरी वीडियो को like कीजिए ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और मेरी चैनल को subscribe कीजिए ताकि आप मेरे और भी नए वीडियो देख सके दुबारा आप फिल्म मिलेंगे तब तो कि लगे thank you, bye ज्या जुबारा आपको शुम doesn't आप मेरे जए वीडियो ह theo वीडियो दूस्वा, पस्त pracy, Žिए